कि अज़िए आप सभी का स्वागत है और मैं अक्सर आप सभी के साथ इस तरह से कनेक्ट होता हूं और अब जूम आप के जरीए हमने कोशिश की कि जो भी हमारे दोस्त जो अपने जगव सब्सक्राइब करें और साथ किस तरह से आप घर पर तैयारी कर सकते हैं फिर किस तरह से सब्सक्राइब कंगा हुता है इसको किस तरह से हम सबी लोग जीते हैं तो इससे वक्त हमारे साथ जो जुड़े के आज चैसे प्रकुन हुचujemy है और हम तो स्वेख Bijegtने याल जो अपने घहर में है लॉक्डाउन की वैसे उत्तराखण में है वैसे दिल्ली में जो है अपना कोर्स भी कर रही है तो सबसे पहले मैं स्वाती से सवाल पूछे जाएंगा स्वाती सबसे पहले एक छोटा सा यही सवाल है कि अपना इंट्रो दीजिए कि आपका नाम आपकी अजुकेशन और क्या क रही है आप प्लाल में आप अज्ञा हाई जैसे कि आप सबको पताएं कि मेरा नाम स्वाती है और मैं बेसीकली उत्राखंच से बिलॉंग करती हूँ पर मैं कुछ सालों से बिली में हूँ और बिली से ही मेरी एजुकेशन पूरी वे ही मैंने हिंडी उनर्स किया बीउ से फ अगम एन्टरेस्स कैसे बना चार्टेंग? या किसी को देखके या किसी से इस्पार अच्टर कर गंगा। तो यह मैं एक्र बनूँ यह मैं दांसर बनूँ, बच्छ मन से देखने होते हैं, था टीवीद देखने होते हैं, मेरा भी वही, मैं उनमे से अगती है और जैसे जैसे मैं को अग्या देखना थालगी तो मुझे पता तला कि एक्रमाटिक सोसाइटी होती है जहां पे टेटर जेटर जोई चीज है। यहां पर नाटक किया जाते है। वीसे मैंने इतना की तिन अच्टाaking हैं चाहल। लहां मुझे निकलनी के बाद ही मुझे पतालगा किया था नातक किया जाते हैं। तेर्टर किया जाता है ये सब मुझे फरबाद में वो सारी नॉलेज आई उसके बाद मैंने जॉइन करा लोगों को लोगों से बात्चीज करी पहने से ही मैं बच्पन से ही मुझे ना फेम का बहुत जादा वो कह से ही कि मुझे दिखने होता था एक बना आपको फेम बहुत तो मुझे कुछ ने कुछ में करके रही थी और स्कूल में भी किसी भी नाटक में स्कूल में जब जब जाद की लोग मुझे जाने तो यही शौक साथ मुझे इस तरफ ले चला कि अच्छा स्वाति एक चीज मैं पूशन जाओंगा कि अक्सर क्या है कि हमारे गुरूप के लोग जो है हमसे यही सवाल जवाब पूशते हैं कि सर हम किस तरह से घर बैठ कर एक्टिंग करते हैं और इस वक्त जो है लोगडाउन लगा हुआ है तो घर पे हर एक्टर कुछ कि अपने एक्टरों कोड़रां एक्प्रश्म चीर करेंगरियों मैं लोगडाउन के दोरान म Pen मैं मुझे लिखने का शौक और तो मैंने जो åisa कभीताय लोगडाउन के दरान लीकी दिए लॉद्वन अ पहले लिखी सहां लॉप सीन्ट वहां हुँआनले उनको वी चुटिय अपना चैनल बनाया है तो उस पर डालती हूं मेरा ही है लोग्डाउन लिखना और वीडियो शूट करना अचा जैसे कि मैं अगर जानना चाहूंगा कि तुम्हारा सबसे पहला इंटर जैसे कोई आया थेटर में आते हो तुम्हें किसमें गाइड किया थेटर के लिए कौन थ पता लगा हूँगा यह भी जोड़ जाओ यह कर लो कोई पैसे मांग रहा हूँगा तो क्या अधिमार्ण में क्या चल रहा है जब बहुत शुरुआज की बात है जब मैंने मुझे थेटर का नौलेच आया मुझे चस्का लगा कि हाँ थेटर करूं यह मुझे पदा नहीं फेस्बुक के फेस्बुक गूगल मैंने सर्च किया कहां पर कौन सा थेटर गुरुप है जहां मुझे जोइन करना तो बहुत सारे थेटर गुरुप आय तो जब मैंने फेस्बुक में एक थेटर गुरुप जोइन कर था अब वो है नहीं तो वहां जब मैंने जोइन किया को मैंने कॉन्टाइक किया उन्हों ने मुझे बुलाया और उसके बाद वो लो कोई प्ले कर रहे थे तो उन्होंने बोला कि हमारे पास टी करेक्टर है आप पर लो बाद में जब सारी रिहर्सल हो गई उसके बाद उन लोगों ने कुछ थाउजन रुपीज अमाउंट लिया उसके बाद मैंने किसी को नहीं पूछा था कि कैसे करना थे मैं खुद से चलती आई मैंने फेस्बुक में देख लिया उसके बाद मुझे समझा है अब मुझे लोगों से जोड़ना थे अब मुझे पता करना थे तो मेरी एक बोस्पन बहुत अच्छी प्टर से उन्हों न लोगों से मिलना दूलना हुआ तो मुझे जाकर पता लगी अच्छा मैं एक सवाल यही पूछने जाओगा कि मैंने सुना है कि मझे गौतम बता रहा था कि स्वाथी जो है मुंबई भी गई है तो क्या मलब किस ताह से मुंबई के अंदर कास्टिंग होती है कुछ थोड़ कि मैं महां कुछ में तब जादा रह नी पाई क्योंकि मेरी हैल्स इस्यो हो गए थे अभी मैं बाद में जाओं लेकिन मुंबई में जो एक मुंबई की जो दुनिया रह बहुत अलग है वहां पर जो कास्टिंग हो आपकी जो क्यारेक्टर वो लोग लिखते हैं उस हिसाब क्या है वहां पर शुष्खल है पर दिली ज ही बहुत अलग है बहुत अलग एक दुनिया इह है mुंबई और दिल्ली का दोनों का समान नत्यशिए हैं जैसे चास्टिंग हो पर आते हैं यहां सावी कास्टिंग मोंबई में जाते हैं बहुतीhando हैं जो अवसर मेरे चल्पी preacher चैनल बस्तों कि हाज़ा रिंडिया में दिल्ली ऑगर हम आऊे किले काम दिलेका हैं कि अलगा जानाँ चाहिए दिल्ली इक कास्टीगी तो प्रेट अछिए से लिए कि अगला द्साय कि मुंबई में पॉर्टी अलगा हुई आख प्रिंस क्या हैं कि पास करो तो मुंबे में आपके पास पास पॉपर्चुनिटीज भूते हैं। अप मुंबे में अप हर चीज बेख सकते हूं। वहां पे एक जगह आराम नगर है और एक तो ऐसी जगह है और आप जाओ और वहां पे डिली बार कास्टिंग होती है। और वहां पॉपरिटिवली दिली से जादा ही प्रोजेक्स होते हैं। तो लोग वहां पे बहुत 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 अपॉचनिटीज दिली का इसाब है कि दिली में बो तीन ही कास्टिंग कंपनी हैं आप एजिंटी हैं। यहां पे आप जाओगो आपका इंट्रो ले ले लेंगे और वहां पे ती प्रोजेक्स लेक्ते भी निया। एक दे होंगे फिर वो लेलते हैं। फिर वहां ते इतना रिस्पॉंस नहीं आपाता हैं। लेकिन जो नहीं बहुत बहुत आता है। वाकी और क्या पूछेटा है? आपको अपतbay ह सिलेखी है कि मुंभी आपको मचा कुछाब लिए वहीज आपको मिल कोज़ए है, बचा कूछा का थारीख हो है यह फिरनियों कोया है अजर कि अधर आपको कुछ बड़ा क्रेक्टर कर ना है आपको मुंभी ही जाना पड़ेगा यह इची बाती है देखो अब ताइम के साथ अभी बहुत चीज आ गया है जैसे दिली में भी कास्टिंग हो रही है लेकिन वो कहा ना कि यहां दिली में लोगों को पता निये लग पाता बहुत सारे लोगों देखों कि निये लग पाता कि कहा क्या तल रहा है और इसी ही तरह जिसने मुंबै में लोग उस तरीके से जिस तरीके से मुंबै में जाकर हो जाते मुंबै में लोग उसी चीज को ढूड रहे होते हैं वही बहुत सिया और इनम पिसक्राइटे है क्या कहते हैं कि आपने थेटर सीखा मलब रंगमंच किया और इसके बाद फिर आप मुंबई गई मुंबई के में आपने तीवी सीरियल या फिल्म के लिए ओडिशन दिये तो कितना थोड़ा डिप्रेंस होता है इसके बीच में कि एक शक्स पहले थेटर सीखता है और इसके म लोग तो इस तरह कोई आपको फेस करना पड़ा वहाँ पर कुछ इस नहीं मुझे इतना फेस निहीं करना पड़ा मुझे यार रही मैंने दो साल पहले ले एक सीरियल के लिए मैं किया था तो उस में जब मैंने उसके लिए अडिशन भी तो लगा कि हाँ, इसको नॉलेज होगी इस चीज तो लोग नो काफी एक अच्छी नगरों से देखते हैं धेर्टर वालो को जहां तक मेरा एक्सपीजिंस है और उनको लगता है कि हाँ, सेंसिबल होगा इसको चीजों का पता होगा एक बिल्कुल फ्रेश रूत के आने वाले इंसान और कुछ सीख के आने वाले इंसान में जैसे डिफरेंस देहता है, तो वो समझ आते हैं उनको को तो बहुत सारे बच्चों को सवाल होता जुस्से कि हमें कैबरे एक्टिन सीखना चीजिए या थेटर एक्टिन सीखना चीजिए तो आप क्या प्रिफरेंस करती हैं? काई वार हम भी उनको बता-बता कैसो जाते हैं कि क्या सही गायट क्या करें? बहुत लोग बाता थेटर को मार्दिम बना कर जाते हैं अबर तरी के लोगों यह जाना गारो हैं तो आपको कुछ ने को सीखना पड़ेगा कोई ने कोई बेसिक होता ही है जहां से हम को जैसे हम पांथे में तो नहीं तले जाते हैं हमें वो केजी यह लकी वो सब पढ़ना पड़ता ही है वो सब परना पड़ता है तो एक तेटर वैसे है आप एक सिनिमा की तरफ अगर जा रहे हो आपको आप को बॉलिवड कर मैं अभी बहुच भी तर लेकिन जो बेसिक अग तीज को तो आपको पकड़ तो होनी ताहिए, आपको पनी स्किल्स तो मजबूर्थ करनी हुदे ना, कि आपको कैसे खुद के इमोशन हैं, बहुत तारी चीज़े हैं, उन क्यसे आपको master करना है, खुद को समझजने काना बहुत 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 बह необходना है, अगर आपनी theater नहीं किया तो आप मुझे नहीं लगता कि एक दन साथ ये सामने आपने किसी बी चैरेक्टर को लेकिन मुझे क्या लगता है कि मैंने theater से जो चीज से किये मैंने बहुत अच्छी चीज से की time management आपको theater बहुत अच्छी तरीके सिखाते हैं तो मुझे लगता है कि आपने क्या सिखा अगर इसके साथ इंक्लूट कर दिया जाए तो आपने क्या सिखा थेटर से मतलब मैंने थेटर से बहुत अची चीज़ सीखिया, मैंने इसीखिया discipline और एक होते है कमिट्मेंट एक चीज होती है, आप आपने किसी काम के लिए कमिट कर दिया और उसके बाद आप मनाने कर से तो यह सबसे खुशूरत बात है एक थेटर में इस अच्छी बात यह है अचीज होता है लोगों का अपने काम करवती, और एक सीरिस्टमेस होती है और उनको है उनको पता है और उनको पता यह एक काम करने के लिए बूल दिया तो मैं करूंगा तो वो वो चीज बहुत सुंदर है थेटर में तो मुझे इस अची चीज लगते है एक डिस्टिप्लेन है एक कमिट्मेंट है एक चीज और सिखी मेने कि आपको पैसे से ज्यादा ना अपने करेक्टर से प्यार होने लगता है जब आपको इनाटक के लिए हां कहते हो आपको आपको पैसा नहीं मिलेगा आप पैसे की वैल्यू नहीं होती लेकिन आपको पता है कि यह करने और मुझे बहुत अच्छा लग रहा तो उस पर आप जो चुनते होना वो उता है आपको इतना अंदर से इतना आपको अलग एक अथ्छा इंसान बनाती है कि ठीके आप पैसे कि अधर को आपको चछा जरना ही वीखे भाग रहे हो तो वो चीज ठीके लिए मेरे साफ से बहुत अची विए जो आपको आपको सिखाता है जो आपको देता है यह कहीं नहीं सिखाएगा आप और मैं यह चीज चाहरा रहा था कि तुम जासे जब थाई थेटर करता है जैसे मैंने आपको पहले बताए कि मुझे थेटल के बारे में इतना कुछ नहीं पता था मुझे एक रास्ता चेह था जहां से मैं खुद को खुद की स्किल्स इंप्रूव कर सब को खुद को पहचान सब को कि हाँ अगर मैंने सोता है देखे सब लोग रोस्तिं की वह एक्षर बन जाएंगे या वह अच्का अभी नहीं कर लेंगे लेकिन यह जानना बहुत जरूरी है कि आप करते हो या आप हो या नहीं हो यह खुद को पता होना बहुत जरूरी होना चाहिए तो फेटर से मुझे मैं जब जोड़ी फेटर से तो मुझे पता लगा कि हाँ मेरे अंदर है वो प्रेशिगा मैं कर सकती हूँ तो वो एक माधियम बना कि मैं आगे कुछ और आगे क्यूंकि सब को क्यामरा करना होता है यह सच है आप अगर उसको करियर ऑप्शन चुनते हो तो आपको पैसा भी आगे कब माना होता है आपको अपना पूरा घर उसे चलाना होता है तो आप आगे की तरफ बढ़ते जाओगे तो वो होता है नेक्स्टेप इसका कैमरा ही है और बहुत सारे लोगो तो जो थेटर में ही अपने अपना जीवन देख लेते हैं उनको वो हमें ही करें फैली मांबद भोलई तो मैं ठीर है मैं यूमांबद भी अजवची कोई आता है तो मैरे ऐसा हुआ तो मैं तो इसा हूँ थो तो मैं पहला जो था नेगिव कूर्व की हैं कि का मुशने बिश्त दिवाज में ला लागों के तरफ लागन है कि तब ही मिट्रेस तरफ तो मेरा बात बना थे मुझे पता लगा थेटर में पैसा नहीं जब मुझे पड़ा साफ में को लगा थे कि अगर कुछ करना थेटर की तो थेटर कर रहे होते हैं और तो जैसे को बहुत लोग आते मेरे का न बिना पढ़ाई कि अगर पढ़ाई कि अगर पढ़ा हूँ या दसमी तक पढ़ा हूँ या मैं आगे पढ़ना नहीं चाहता हूँ भट मेडिया या थेटर में काम लगने तो उनके लिए तुमारा क्या जो है जो लोग है उनको जानना बहुत ज़रूरी है अगर आपको पता ही नहीं हो आप किसी भी फेल्ड में जाओ तो उसका बेसिक नॉलेज है वो जब को आना ही तज़िए वो चीजे उनकों इसके इड़िकिर जो भी तीज़े हैं उसाब पता होनी कि तो उसी देखी है कि जब इसक्रिप्ट मिलती है तो आपको कई वारे इंगलिश में होती है जैसे अगर मैं अगर मानलो मैंने 10th year 12 ते रखे बहुत लोग अगर मैं गाउं से अगाउं से किसी प्रांच से बहुत पत जब आपको इस तरीके का कुछ मिलता है जो आपके पंफर्ज उन से हटके होता है ठीक आपको इंग्लिश नहीं आती है लाइंग्वेज बेगेर हो जाता है कभी कबाद तो उस समय जो आपके पास है ताए वो कास्टिंग एजिंटी का बंदा है जो भी है आप उसको यह अ इसको अपनी अच्छ नहीं इसको परफॉम कर पाऊंगा तो वो आपकी मदद करेगा आपको समझाने में वो जो चारक्टर है तो इस तरीके से आप अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं पर आपको धीरे दीरे क्या होता ना कि अगर आप एक फोन जो होता है वो सब्सक्राइब नेश्याग्टर थो आपको सीखना पड़ेगा लिग ईसे पता है कि आप कहीं से को चुछ कुछ कर रही हैं चोंश ने वह, जैसकि हैं आप आर्टिस्त थेरे ने यह मुझे लगए तो भी आपनी भी, भी अपर दढ़िए अग्शॉत वह, अ कुरस से और इसको आप बैकप ही कह सकते हो क्योंकि देखे जब अपनी मेरको अपनी स्किल्स इंप्रूव करने थी और मेकप ऐसी चीज थी जो मुझे शायद मेकप मुझे कभी नहीं आथा कभी-कभी आपकी आपकी ऐसी सिच्वेशन हो जाती है कि ठीक है जैसे मैं आज अपनी वीडियो शूट करती है तो मेरे पास इसना बज़ट नहीं है कि मैं एक मेकप आर्टे सफोर्ट कर सको सपोस्स कीज़े नहीं कर सकती तो उस तहीं पर मैं क्या करूंगी मुझे भी तो कुछ आना चाहिए तो यह थोट रखते हुए मैं चीज़ों सीख रही हूं कि ताकि कल के दिन ऐसा नहीं कि अगर मुझे कुछ पनाना हो तो मैं खुद कर रही है तो इस थोट से मैं यह है कि अगर मैं आता हूं किसे इंवाल्मेन से तो मजें बैकस्चेस से चालू क्याता है कि मजे खगाया जा बहुत काम केमने वहाँ पी चाहिः बहुत परशान करति सुप कुछिंस काम कोजी मै मेच इन और सकते होग गए दॉट रेगी होगी does करें अधाया हिए बमक्रभ केर्षण रीकी कि क्या नवागति युपाट पाश्षान करतेma living which इवेनि उपनी सने सेखिए स्कुत को सब्ष zuरय नायर न हमने तमाम तरह के काम वाँ सीखिए, निए अंजान कि मैं भी कॉस्टूम नहीं पर छी है कि आपको खाली एक्टिंग नहीं लिग जादा है।। तो मुझे लगता है। यह रहना है। आपको शारी चीज़ आपको लगानी पड़े कि आपको लाइट भी देखनी पड़ेगे। आपको लाइन कैसे लेना वो भी देखना पड़ेगा यह तो है और यह निए कि आपको देखना है आप इंटरेस्ट आप जीफ हो तो वहां तो एक दूसरे का हाथ पकड़के चलके सब उस्तर हो पुरा चैन वर काम करता है पीमवर के पुरा जैसे मीडिया है जैसे मीडिया के आप देखाई कि आए आप यह कैमरे के जाता हूह तो आप भॉत कम लुच जो मेरा एक्सपूरा इस-गटार नेक खड़े और बहुत कम बठाते ने कि निगे तब तरी में हैं यह नहीं है तो आपको इस दोरा में कैसे काम गरना है तो ऑपको दोनों में अगर तेख़ां कि कि इसे तरह से में करो यह मैं कैसे एक्सीर करता हूं जए तिटर और क्वाहाथ जो है ये दोनों बहुत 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 अंतर हैं er बहुत ऑप estarences किसीर संब कर सकते हैं जो कुछ कर सकते हैं वहां पर किसी एक को एक offersक दिया लिए जाती त कर निता तबंगों। आप कुछ कर सकते हैं। तो आप सब्सक्राइब सकते हैं। सब्सक्वारा करे लिए पिंग्रेश तरब वेतीि box उप सिर्फ अपने करे जो फिर्फिरी क्यारक्टर करे हूँ और क्यूंकि उनके पास पाइन मेनेश करना पड़ती है, उनका बहुत बड़ा क्रू होता है, उनको उस तरह के से मैनेश करना पड़ता है, कि आपको एक दिन है इस शूट का या इस पर्टिफलेश सीन का तो उस पे इसलिए वो एक ड्यूटी दे रहते हैं सब को कि फला प्रटिफले अलग बंदा है वहां पर अविलेश इसलिए वो चायद इस तरीके सहोता है और मेरे जहां तक एक्सपिरिंस से मेरे जिए एक दो शूट जिते भी रहते हैं, तो मुझे हमेशा बताया कहा है, उनका होता है वो बता देते हैं कि आपको इस फ्रेम में यहां पर करना, एक मार्किंग कर देते हैं, पहले से ही लुक्ते करके रखते हैं ताकि अबाद में एक्टर को कन्फ्यूजन ना हो और अगर शौट तल रहा हो तो वो इस्टरब ना हो एक पहला सवाल यह कि जो आप वीडियो बनाती हैं, वो यहां और उस प्रेस बनाती हैं, तो अब आप लुक्ते करना हैं, जो लोग देखे तो आपको फड़ा फॉलो करें हो, देखें आप ताम सब्सक्राइब मेरा यह वीडियो बनाने का थौट आया क्योंकि देखो एक तो लॉंग डान हो चुका था आप और कुछ नहीं कर सकते हो, लेकिन आपके अंदर जो है आपको अगर लिखने का शौक है तो आप लिखो और मेरे साथ पुलस पॉइंट था कि मेरा भाई उसके बास कैमरा है त तो पुछ नहीं निकल के आना ही चाहिए आप एक पुरा दिन यूहीं ही नहीं बिता सकते हैं और लोगडाउन तो जैसे दो महिने तक चल गया और मैंने पुरानी अपनी कवीटाएं कुछ लिख की तो मैं चाहती थी कि सब तक पहुँचे एक कवीटा हलागी मेरा पेज है और पर इतने लोगों तक नहीं पहुच पाई तो मैंने सोचा क्यों ना एक मुझे हमेशा से रहता था कि मैं वोईस ओवर ट्राइ करें तो अगर आपको कोई और नहीं मौका देगा तो आप खुद को मौका देगा आप खुद को वीडियो में भी लिया और आप खुद का सब्सक्राइब कर लो तो मैंने अपनी बॉइस के साथ मैंने सोचा चलो यह भी कठते हैं तो यह थोट आया तो मैंने कर लिया और मैं जो हमारे चैनल से जुड़े हुए लोग हैं अगर वो पूछते हैं कि हमें अपने आपके काम करना है बेसिक से बता जीती है तो आप उन आती बच्चों के लिए सबसे पहले जरूरी है आपको एक आदत होनी चाहिए वो है पढ़ने की आदत आप जितना कुछ पढ़ सकें जितना कुछ अबजर्व कर सकें अबजर्वेशन दे की बहुत पावर्फुल तीज है मेरे साफ से और जो बिलकुल बेसिक बच्चे होत जनवानी चाहिए एक अनको आना चाहीए और पढ़ना शुरू करें जितना पढ़ सकें, जितना पढ़ सकें, जितना ले सकें, पढ़ने से मेरे मतलब है नाटक कवीता और कहानिया जितना कुछ ABRivi तो जैसे वो अपढ़ना शुरू करेंगी वैसे उनका दिमाग खुल वह अलब कै आने के बात की बात की बात एक वो रहा है। तो बहुं साही है कि लोग पास बर्दण सक्टीजए और भौट Legends कर नहीं कि अब आपको बतायी कि वो लोग पॉल है तो बहुत बहत growth तो जो घर में बैचके कुछ चीजे जो पॉसिबल है वो है हमारी जतना हम देखें उन्से कहिए कि आप सब्सक्राइब करें इसे देखने का आप जितना अथी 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 फिल्म देख सकते हैं अथी अथी बुक्वे पड़ सकते हैं और फिर एक सिल्पल सी एक्सराइ वो अगर वो कर लें और वो रोज करना शुरू करें उससे क्या होगा कि आपका एक अपनी ब्रीधिंग में चंट्रोल आजाएगा और सिर धीरे धीरे यह बहुत ही बेसिक जहां से चीजे शुरू होती आपको अपनी सास का अगर कंट्रोल होगा ना तो आप जो भी डायलो अजु आप का लिए अटारन है वो साफ ऑंदर छोड़के बाहर चोड़के वो लें होगे बाहर ज़ोड़के वकरना शुरू करें और पढ़ना शुरू करें और देखना शुरू करें सवाल तो मेरा यह है कि आपने सारे सवाल पूछ ले जो मेरे दिमाग में थौट में हार इतने बेचार वही पूछ ली है तो अच्छा लागा और थोड़ी समय कमी थी इसलिए वज़े से मैंने आप सभी के साथ और दुबारा से हम सभी लोग पर कनेक्ट होंगे एक बार फिर मैं आजाता हूं या आजाता हूं कि एक्सपरिमेंट वर भी चीज उनको बताये दी जाए वह वह बेसिक बेसिक चीज शी थोड़े बात कर लें हम बच्चों को और धूटेयल में जाएं कि कैसे करना है करेंगे उसको सब्सक्राइब करेंगे तो पहले शिरुवाद में आप बच्चों को जो जिते भी लोग जुड़े हैं को जो प्रॉब्लम आ रही है या फिर जिनको जो की समझ नहीं आ रही है पहले वो क्वेरी करें करेंगे वो चैनल पर लगातार करते लोग जो ब्हुत सवाल को जवाब देंगे या फिर वो लोग हमसे विकने को जुनना चाहते हैं तो वह सामने आके सवाल पूछेंगे तो वह बहतर तरीके से हम उसके बारे में समझा पाएंगे मुझा लगता है जहां तक तो दोस्तों आज के लिए इतना ही और आप सभी लोग को इसी तरह से पसंद करते रही हैं और मैं जो हमेशा आप से कहता हूं कि लाइक शेर कमेंट जरूर कीजिगा वीडियो आपको कैसा लगा और कमेंट कीजि और सब्सक्राइब उन विजिटर से करता हूं मैं जो हमेशा पहली बार मेरे चैनल पर आते हैं कहीं से भी उन्हें संपर्क में या कहीं से जानकारी मिलती है चैनल के बारे में तो वो प्लेस सब्सक्राइब का बटन है उससे दवाईए और उसके साइड में बैल आइकन है पर क्लिक करेंगे तो आप हमारे लेटेस्ट वीडियो जो भी हम नेक्स्ट लेकर आएंगे वो आप देख सकेंगे